चलिए आज बनाते हैं छोटे वाले बैगन के बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें 250 ग्राम छोटा वाला बैगन ले लेना है। इसकी हमें जड़ को कट कर लेना है और इस तरीके से एक्स्ट्रा को हमें कट करके इसे हमें चार भागों में कट करना है। एकदम लास्ट तक हमें नहीं काटना है, नहीं तो भूनते वक्त ये अलग-अलग हो जाता है। इसी तरीके से हमें सारे बैगन को कट कर लेना है। इसके अंदर हमें कीड़ा भी चेक कर लेना है। तो देख सकते हैं सारे बैगन कट चुके हैं। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को। इसमें डाल देना है दो चम्मच तेल। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में इस रेसिपी को बना सकते हैं। तेल गरम हो चुका है। अभी हमें इसमें कटे हुए बैगन को डाल देना है। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में हमें बैगन को चलाते रहना है। बैगन को भूनते हुए दो से ढाई मिनट हो चुका है। ये अच्छे से भून चुका है। अभी हमें बैगन को निकाल लेना है और बचे तेल में आधा चम्मच हमें जीरा डालना है। जीरा को ब्राउन होने देना है। जीरा ब्राउन हो चुका है। दो बीस से कटा हुआ हरा मिर्च डाल देना है। थोड़ा सा हमें इसमें हींग डाल देना है। अगर हींग पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। हमें प्याज को तब तक भूनना है जब तक प्याज का कलर ब्राउन ना हो जाए। प्याज को भूनने में दो से ढाई मिनट का समय लगेगा। इतने देर में प्याज का कलर हल्का ब्राउन हो जाएगा। प्याज को भूनते हुए ढाई मिनट हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक चम्मच कूटी हुई लहसुन अदरक। आप लहसुन अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। इसे हमें चलाते हुए आधा मिनट के लिए और भूनना है, जिससे लहसुन अदरक का कच्चापन का जो टेस्ट है वो समाप्त हो जाएगा। ये अच्छे से भून चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ टमाटर। आप चाहे तो टमाटर का प्यूरी भी इसमें डाल सकते हैं। इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो कर लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आ जाता है। नमक हमें इसमें डाल देना है, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं एक चम्मच नमक डाली हूँ। अभी हमें मसाले को चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। धीमे धीमे हीट पर ही हमें मसाले को भूनना है।
मसाले को हमें ढक ढक कर भूनना है। मसाले को ढककर भूनने से टमाटर काफ़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे और मसाले भी अच्छे से भून जाएँगे। थोड़े थोड़े देर में हमें कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है और मसाले को चला लेना है। मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक टमाटर एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। इसे भूनने में दो से ढाई मिनट का समय लगेगा। इतने देर में मसाले अच्छे से भून जाते हैं। टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। इसे हमें हल्का मैश कर लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है भुने हुए बैगन को। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है और इसे हमें एक मिनट के लिए भून लेना है। थोड़े थोड़े देर में हमें बैगन को चला लेना है। बैगन को भूनते हुए एक मिनट हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। इसे पकने के लिए हमें इसमें एक ग्लास पानी डालना है, लगभग ढाई सौ एम एल। इसमें डाल देना है एक चम्मच garam masala पाउडर। इसे हमें चला लेना है और अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन लगाकर इसे पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट पर पकने देना है। सब्जी को पकते हुए छः मिनट हो चुका है। अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है और सब्जी को चला लेना है। एक बार इस तरीके से छोटे वाले बैगन की रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.